नमस्कार दोस्तों, आप सभी को हमारे चेनल पर हार्दिक स्वागत है, आज हम आपको बसंत पंचमी की ब्रतकता स्रवन करानी जा रहे हैं। कई हजारों साल पहले बर्मा जी ने विस्तनु भगवान के आदेश पर स्रिष्टी की रचना की, उस समय उन्होंने सभी तरह के जिवजन्तुओं के साथ ही मनुश्यों को भी बनाया। स्रिष्टी के रचना के बाद बर्मा जी धर्ती पर आकर प्रहमन करने लगे। तब उन्होंने देखा की हर तरफ सांती ही सांती है और किसी तरह की ध्वनी नहीं है। यह सब देखकर वो अपनी रचना से संतुष्ट नहीं हुए। फिर उन्होंने अपने कमंडल से जल लेकर जमीन पर छिरक दिया। जल के छिरकने के बाद धर्ती में कमपन हुआ और धर्ती से चार हातों वाली सुन्दर देवी प्रकट हुई। उस देवी के एक हाथ में बीना, दुसरे में बर मुद्रा, तिसरे में पुष्टक और चोठे में माला थी। चतुर भूजी देवी ने बहर्मा जी के कहने पर अपनी बीना से मधुर नाद किया। तब संसार के सभी प्रानियों को बार्नी प्राप्त हुई। उस दिन के ब धुरता को सुनने के बाद बर्मा जी ने उन्हें बार्नी की देवी सरस्वती पुकाड़ा। तब से ही उस चतुर भूजी देवी को सरस्वती के नाम से जाना जाने लगा। मा सरस्वती देवी माग मास के सुकला पक्ष की पंचमी के दिन प्रकट हुई थी, जिसे बसंत पंचमी कहां जाता है। तभी बसंत पंचमी के दिन को मा सरस्वती के जन्म उश्रप के तोर पर भी मनाया जाता है। पोड़ानिक कथा के अनुसार भगवान स्री कृष्ण जी ने माता सरस्वती से प्रसन्न होकर उन्हें ये बर्दान दिया था कि भक्तो द्वारा बसंत पंचमी के दिन उनकी पूजा अराधना की जाएगी। इसलिए बसंत पंचमी के दिन धुम धाम से मा सरस्वती जी की पूजा की जाती है। बोलिए मा सरस्वती की जै।